Hey guys, this is Zabinav और आज मैं एक अजीब सी प्राब्लम पर वीडियो बना रहा हूँ प्राब्लम ये है कि हमारे पास जो MI के फोन साथ है उसमें default browser MI browser आता है बट मैं default browser MI browser को change करके Google Chrome देना चाहता हूँ तो वो कैसे करना है अगे मैं आपको एक sample डिखाता हूँ कि actually मैं होता गया है लेट से मेरे पास एक link आता है WhatsApp पर यहां से उस link को मैं click करता हूँ तो यह मुझे MI browser खोलने के लिए कहता है Agree and continue मैंने select नहीं के इस लिए खोल नहीं रहा अदर आपको MI browser पर ले जाएगा अब इस problem को solve करने का एक बहुत simple सा तरीका है मैं अभी आप लोग को स्वीडियों में बताने वाला हूँ राइट ज़र ज़र देखेगा लेट से सेटिंग्स पर जाएगे सेटिंग्स पर जाएगे सेटिंग्स पर जाके सेटिंग्स पर जाके आपको ब्राउजर का option मिलेगा which is MI सबसे पहली बात इसका आप डिफाल्ट ब्राउजर को रोक नहीं पाएगे सेटास डिफाल्ट ब्राउजर इसका बंद करेंगे या आपको क्यागा स्विच ब्राउजर आप स्विच का बटन दवाएँगे यहां पर आपको एक काम करना है वो यह करना है कि uninstall updates uninstall the updates यह मैंने कर दिया uninstall successfully now back to the WhatsApp अब वहाँ पे छोटा सा catch और हमारा यह सारा यह सारा लिंक खुल जाएगा यहां पर यह मैंने क्लिक किया यहां पर सने selection पूछा मुझ से remember my choice पे क्लिक किया more का option दवाया chrome as a default browser select किया and bingo it works so that's how we are changing it up as a default browser for MIE like करें subscribe करें share जरू करना का वीडियो पसंद आए तो thank you